गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Manoranjana Shukla, आपकी संस्कृत टीचर। आज हम आपको पाठ आठ अपर्याप्तम शास्त्र ज्ञान का शब्दार्थ कराने जा रहे हैं। देखिए बच्चों, शास्त्र परांगता यानी शास्त्रों के जानकार, अहु यानी बुलाकर, अरोह यानी चढ़कर, अपारम यानी अथाह, कूदता यानी कूदते हुए, अध्रांश यानी आधा भाग, निरर्थक यानी बेकार, आरब्धा यानी शुरू हो गई, शास्त्रार्थम यानी वाद विवाद, विहारंतु यानी विहार करें, संरक्षितवान यानी बचा लिया, सदैव यानी बहुत जल्द ही, प्रत्युवाच यानी जवाब दिया, चतुर्थांश यानी चौथा भाग यानी एक हिस्सा। अब बच्चों अभ्यास देखिए। पहला प्रश्न है, विद्वांसा भ्रमितुम कुत्र गच्छन्? तो विद्वांस भ्रमितु जल विहाराय गंगा अगच्छन्। फिर दूसरा है, नौकायाम कति विद्वांसा आसन? तो कितने नौका में विद्वान बैठे हुए थे? तो नौकाया त्रया विद्वांसा आसन यानी तीन विद्वान नौका में बैठे हुए थे। नौका कह चलाती है? नौका कौन चला रहा था बच्चों? आप जानती हैं नाविका, है ना? तो आंसर हो जाएगा नौकाम नाविका चालयति स्म। फिर पांच चौथा देखिए, प्रथमा विद्वान नाविकम किम अपृच्छत्, यानी प्रथम विद्वान नाविक से क्या पूछता है? तो प्रथम विद्वान नाविकम अपृच्छत् त्वं भूगोल विषये किम किम जानासि। फिर पांचवा है, गंगाया दृश्यम कीदृशम आसीत्? तो गंगाया दृश्यम मनोहरम आसीत्। अब बच्चों हिंदी में अनुवाद करना है तो देखिए, केवल शास्त्र ज्ञान पर्याप्त नास्ति, केवलम शास्त्र ज्ञानं पर्याप्तं नास्ति, तो इसका अनुवाद हो जाएगा केवल शास्त्र ज्ञान पर्याप्त नहीं है। तरणम एक अनुत्तमा कला अस्ति, तैरना एक उत्तम कला है। नाविका नौका चालयति, नाविक नौका चलाता है। तरणम एकम उत्तम व्यायामः अस्ति, तैरना एक उत्तम व्यायाम है। सर्वे विद्वांसः मृताः, सभी विद्वान मर जाते हैं। अब संधि विच्छेद देखिए, चेत्यादीनी का चेत्याधन अधीन, प्रत्युवाच का प्रतिधन उवाच, वचनम वचनम आकर्ण्यम का वचनम धन आकर्ण्य, चतुर्थांश का चतुर्थ धन अंश, किमपि का किम धन अपि। अब संधि करना है बच्चों, तो देखिए वंश धन अनुगता वंशानुगता, कदा धन अपि कदापि, सद्य धन एव सदैव, जीवनम धन एव जीवनेव, सत्यम धन एव सत्यमेव। अब बच्चों मूल शब्द विभक्ति और वचन और वचन और अर्थ लिखना है। तो देखिए जल जीवान का द्वितीय विभक्ति बहुवचन, ठीक है? जल जीव हो जाएगा, जल जीवों। नौकिया यानी नौका का, नौका हो जाएगा मूल शब्द और षष्ठी विभक्ति एक वचन। नाविकश, नाविक के नाविक हो जाएगा मूल शब्द, षष्ठी विभक्ति एक वचन। और गंगाया का हो जाएगा गंगा, तृतीय विभक्ति एक वचन। वयम का अस्मत् प्रथम विभक्ति बहुवचन। और बच्चों ये छठवां नंबर, नौकायाम नाविकम श्रुत्वा कदापि और तस्य, ये शब्द का सेंटेंस आप बुक से देखकर फिल करके मुझे भेजेंगे, ये आपका होमवर्क है। तो बच्चों इस तरह से आपका एट चैप्टर भी कंप्लीट होता है। आप इसे लिखकर मुझे सेंड करेंगे, ये आपका होमवर्क है सिक्स नंबर। तो आप इनके वाक्य बना के मुझे आप सेंड करेंगे। धन्यवाद।